हेलो एब्रीवन, स्वागत आपका हमारी यूट्यूब चैनल मेडिसिन टॉक में आज हम बात करेंगे विटामिन्स के बारे में यूँ तो हम जानते हैं कि विटामिन हमारे सरीर में बहुत ही आवश्चक होता है हमारे बोड़ी को काम करने के लिए विटामिन की जरूत होती है चुकि हम जानते हैं कि विटामिन कई प्रकार के होते हैं लेकिन इस विडियो में हम सिर्फ विटामिन B12 के बारे में बात करेंगे जो कि हमारे सरीर में खून को बढ़ाने से लेकर कई सारे अने इंपॉर्टन रोल भी प्ले करते हैं या जो विटामिन B12 है यह हमारे सरीर में भोजन के द्वारा यानि जो हम भोजन करते हैं उसके द्वारा असानी से मिल जाता है लेकिन फिर भी हमारे बोडी में कभी-कभी vitamin B12 की deficiency यानि vitamin B12 की कमी महसूस होती है जिसके करण कई सारे समझसाइं दिखाई देती है तो ऐसे condition में डॉक्टर दोरा जो vitamin B12 की tablet आती है उन्हें दी जाती है supplement के तौर पे तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि vitamin B12 की कमी से कौन-कौन से disease हो सकते हैं या फिर समझसाइं आ सकती है इसके जो tablet आते हैं vitamin B12 की क्या उसे लेकर हम इन समझसाओं को ठीक कर सकते हैं इसके क्या कौन-कौन से popular brand name market में available है इसके क्या dose होते हैं साथ इसके क्या-क्या side effects हो सकते हैं और अंत में हम बताएंगे कि कुछ conditions और precaution इस टैबलेट्स के बारे में तो वीडियो का अब अंत तक देखिए क्योंकि दवाईयों के बारे में अधूरी जानकारी घातक हो सकती है और इसी तरह की मेडिसिन से जूड़ी जनकारी पाने के लिए आप हमारी चनल मेडिसिन टॉक को ज़रो से सब्सक्राइब कर ले तो चलिए सुरू करते हैं यह जो विटामिन B12 की टैबलेट्स होती है इसे मेथाइल कोवालमिन टैबलेट और मेकोवालमिन टैबलेट भी कहते हैं सबसे पहले जान लेते हैं कि विटामिन B12 की कमी से कौन-कौन से डिजियस यानि क्या-क्या समझताएं हो सकती है तो यदि किसी विटामिन B12 की कमी है तो उसके स्कीन का कलर पीला पढ़ जाता है उसके विटामिन का स्कीन कमजोर होने लगता है सारे लिए कमजोरी महसूस हो सकती है और चक्कर भी आ सकता है विटामिन पर पीन या नीडिल चुबने जैसा महसूस हो सकता है बैक्ति के मुँ में छाले पड़ सकते हैं या फिर मुँ में सुजन भी आ सकती है साथी साथ बैक्ति का अगर आग ठीक भी रहे तो फिर भी उसे देखने में दिक्कत आ सकती है उसे धुनला दिखाए दे सकता है यानि विजन प्रब्लम भी हो सकती है मोड अप रहता है कहीं पे भी मन नहीं लगता है और लेजीनेस जैसा फिलिंग रहता है और कुछ रेयर कंडिशन में पेसेंट के बॉड़ी टेंपरेचर भी हाई रह सकती है और यह सबी जो सिम्टम से बीटे सरीर में विटामिन B12 के कमे के कानव रहता है जिने हम मिथाइल क को वालमिन जो टैबलेट्स आती है उन्हें लेकर इन सभी समय स्था को ठीक कर सकते हैं इसके अलाबा मेगालोबलास्टिक अनेमिया करके एक जो मेडिकल टर्म आती है जिससे हम समय नमसा में खुन की कमे कहते हैं इसे ठीक करने के लिए डॉक्टर द्वारा मिथाइल को वा बीर मिथाइल को वालमिन है या मार्केट में आपको टैबलेट फॉर्म कैफसुल फॉर्म और इंजेक्शन फॉर्म में वे असानी से मिल जाएगी और बात करें इसके ब्रांड नेम कि कि इस नाम किस नाम से मार्केट में से खरीज सकते हैं तो इसके जो पॉपुलर मेको लेक्स मिथाइल कोबाल और इसके अलावा भी कई सारे अइन ब्रांडे मार्केट में अबलेवल है जो कि आपके एरिया और डॉक्टर के अनुसर अलग-अलग हो सकते हैं अब बात करें इसके डोज की तो इसकी जो डेली रूटीन डाइट में जो इसकी डोज है वह है 2. 2.4 microgram par day के doze रहती है और यदि किसी ब्रांद को इसकी डेफिसेंसी है यानि इसकी कम्ही है तो इसके लिए जो डोज रहती है वह होती है 1500 mcl तक हो सकती है अब जानने लेते हैं किसी परकार की यरीक्सन नंग को मिल सकती है यह सब कुछ कौमन साइट इफेक्ट है जो की इस दवा के हो सकते हैं यह इसके अलाबा आपको किए और परकार की समयश्या यह साइट इफेक्ट देखने को मिले तो आप इस दवा को लेना तुरंट से बंद कर दे और अपने डॉक्टर से जाकर मिले ताकि आपको फॉर्दर टीट्मेंट दी जा सके और यह जो मिठाइल को वालमीन टैबलेट है इसे आप ब्रिस्ट वीडिंग मदर्स और प्रेग्नेंट को भी दे सकते है इनके लिए यह दवा बिल्कुली सेफ रहती है उन्हें कोई दिक्कत नहीं आती है और साथ इसाथ जो एलकॉलिक पर्सन है जो कि सराब कर शेवन करते हैं उनमें भी यह दवा बिल्कुली सेफ रहती है वो एलकॉल के बाद यह दवा को ले सकते हैं उनमें कोई भी जनकारी असा करता हूं कि पूरी जनकारी दे पाया हूं और वीडियो कैसे लिए कि वीडियो को लाइक करके जरूर बताइए और इसी तरह के नॉलेजबल वीडियो पाने के लिए मेडिसिन से जूरी जनकारी पाने के लिए आप हमारे चनल मेडिसिन टोक को जरूर से सब्सक्राइब कर ले तो चलिए मिलते हैं आप से नेक्स वीडियो में